निहा एक प्यारी लड़की थी, जिसे जानवरों से बहुत प्यार था। उसके पास पाँच पालतु जानवर थे, एक खरगोश, बिल्ली, कुत्ता, तोता और कबूतर। उसकी खरगोश का नाम गोलू था। गोलू सफेद और मुलायम था, जो बगीचे में कूत्ता और हरी कखाता था। निहा की बिल्ली नीना बहुत चनचल था, वह अक्सर निहा के पास आकर और नियाओंं करती। निहा का कुत्ता टोनी बहादुर था और घर की रकषाली करता था। निहा के साथ पात्ने खेलना उसे बहुत पसंद था। मिठु निहा का तोता था, जो हरे था वेह निहा की नकल करता और निहा, निहा बोलता, कभूधर्चिंग की सफेद रंका था और छट पर निहा के साथ उरता था निहा अपने पालतु जानवरों के साथ हर दिन बगीजे में खेलती थी एक दिन टोनी ने गोलों को गिरने से बचाया, जिसे देखतर निहा ने सीखा कि जानवर भी एक दूसरे की मदद करते हैं निहा ने समझा कि जानवरों से प्यार करना और उनका ध्यान रखना हमें खुशी और प्यार सिखाता है वे अपने पालतू जानवरों के साथ खुश थी और वे भी उससे बहुत प्यार करते थे अन्थ में हाँ उसके पालतू जानवरों की कहानी हमें सिखाती है कि प्यार और दोस्ती का कोई अन्थ नहीं होत